आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ पिज़्ज़ा की रेसिपी, वो भी बिना ओवन या माइक्रोवेव के। तो सबसे पहले हम पनीर को दही और मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे और सब्जियों को काट कर हल्का फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने गाजर, प्याज, कैप्सिकम, शिमला मिर्च और हरा धनिया लिया है। अब हम ले लेंगे पिज़्ज़ा बेस, जो मैंने घर पर ही बनाया है। इस पर स्प्रेड करेंगे हम पिज़्ज़ा सॉस, ये भी मैंने घर पर ही बनाया है। अगर आपको पिज़्ज़ा बेस और सॉस की रेसिपी चाहिए तो कमेंट ज़रूर करना। अब हम इस पर थोड़ा चीज़ स्प्रेड करेंगे और डाल देंगे सारी सब्ज़ियाँ। अब पनीर को भी ऊपर से डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब ऊपर से डालेंगे गोल गोल कटा हुआ टमाटर और स्प्रेड करेंगे थोड़ा पेपर पाउडर। अब ऊपर से स्प्रेड करेंगे ढेर सारा चीज़ और इसके साइड को ब्रश कर देंगे हम ऑयल से। अब इसे डाल देंगे हम इस तरह के एक बर्तन में और थोड़ी देर बाद निकाल लेंगे।